तो मौजूद है देपालपुर जनपद की पंचायत बडोली हौज में, जहां हमारे साथ अभी इस वक्त जुड़े हुए हैं पूर्व सरपंच पति। आइए चलते हैं इनके पास कुछ सवालों के लिए। सरपंच साहब नमस्कार।
नमस्कार
जी, जैसे कि आपकी जो पत्नी है तो उन्होंने पिछले 8 सालों से पंचायत चलाई है, तो कैसा रहा उनका कार्यकाल?
जी। कार्यकाल का विकास दिख रहा है सब लोगों को, है ना। सारे खेतों पे 8 साल से नहीं है, 13 साल हो गए हमें, 2 कार्यकाल हो गए। जिस पूरी बड़ौली हौज में जो भी रोड बने हैं सब हमारे कार्यकाल के ही। वो जितने भी सीसी रोड है बड़ौली में, कोई गली बाकी नहीं है कि जहाँ पे सीसी रोड नहीं है
सरपंच साहब, जो ड्रेनेज की जो व्यवस्था होती है पानी निकासी के लिए भी, बारिश का वक्त लगने वाला है, चुनाव भी चल रहे हैं, तो पानी के लिए क्या व्यवस्थाएं की गई है आपके यहाँ पानी निकासी के लिए?
जी। अभी फिलहाल में क्या है कि जनपद पंचायत से 9 लाख रुपए माननीय पूर्व विधायक जी मनोज पटेल ने दिलवाए हैं, जिसका नाली का कार्य प्रगति पर चल रहा है। और पिछली बार हमने 1.5 किलोमीटर नाला था, 1.5 किलोमीटर, उसको प्रशासन की मौजूदगी में 4 दशक से बंद था वो, उसको चालू किया है। ये तो यहाँ पे करीब राम मंदिर के यहाँ 4 से 5 फीट पानी रहता था, पिछली बारिश में भी पानी नहीं रुका और निकल गया।
जैसा कि हमने देखा है कि शीतला माता मंदिर से लेके हनुमान आश्रम तक की जो सड़क है वो काफ़ी कच्ची है। जो श्रद्धालु होते हैं, भक्तगण जो होते हैं, उनको आने जाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, उसके लिए क्या व्यवस्था है?
इस काम के लिए क्या है कि मैं माननीय पीडब्ल्यूडी मंत्री गोपाल भार्गव जी से और अपने जो मंत्री जी है तुलसी सिलावट जी से मिला, तो यहाँ से फाइल बन के अभी करीब 10 से 12 दिन हुए हैं। पहले डामरीकरण की थी, लेकिन उनने बोला कि नहीं ये सीसी रोड होगा, तो 9 पॉइंट का है मामला वो, और 95 लाख की ये मेरे पास में पेपर तैयार है जो कि भोपाल पहुंच चुके हैं। भोपाल
भोपाल से क्या आश्वासन दिया गया है आपको?
नहीं, भोपाल से अभी फंड नहीं था, इसके बाद चुनाव आचार संहिता लग गई है, बस आचार संहिता के बाद में स्वीकृत हो जाएगा।
जैसे कि हर ग्राम पंचायत में सामुदायिक भवन की आवश्यकता होती है, तो अपने यहाँ क्या कोई सामुदायिक भवन की प्लानिंग है?
सामुदायिक भवन के लिए भी मैंने भोपाल में फाइल बना के भेज दी है, प्रस्ताव बना के भेज दिया है। उसके लिए भी मैं माननीय मंत्री जी जो कि स्वास्थ्य मंत्री इसका मीना साहब, वो पेपर है मेरे पास, देना मैडम।
आदिम जाति जो मीना सिंह जी मांडवे, उनको लेटर दिया है, जो कि ये मेरे पास में।
काफ़ी टाइम पहले देखने में आया था कि आपने एक नाले का निर्माण कराया था, जिससे कि उससे पहले जब नाले का निर्माण नहीं हुआ था, उससे पहले गांव आपका आधा गांव पानी में डूब जाया करता था। नाला बनने के बाद से कैसे क्या रूप रखा है गांव की?
ये बिल्कुल बढ़िया, कोई पानी नहीं रुकता है, पानी की निकासी हो गई वो पूरी।
जी। अगर देखा जाए तो एक निर्मल ग्राम के लिए, अगर देखा जाए एक निर्मल ग्राम के लिए, स्वच्छ ग्राम के लिए सबसे ज़्यादा व्यवस्थित होती है उसकी स्वच्छता, साफ सफाई।
सच
इसको लेके आपकी पंचायतों के द्वारा क्या काम किया गया है?
हमारे पास में 2 सफाई कर्मी है, तो तीसरे या चौथे दिन पूरे गाँव की नाली साफ सफाई करते हैं वो।
जी। और पीने के पानी की क्या व्यवस्था है?
पीने के पानी की सन 2000 में एक हमारे पूर्व सरपंच साहब थे पीराजी भगत जी, एक टंकी उनने स्वीकृत करवाई थी, लेकिन वो क्या कि जब काम चलता था, लेट लतीफ़ होता था, तो टंकी उनके हाथ की थी। इसके बाद में मैंने 2009 से पानी चालू किया, नल जल योजना आज तक मेरे गांव में सुचारू रूप से चल रही है और एक टंकी और बन के तैयार हो गई है। और पूरे गांव में वापस डबल में जो नई पाइपलाइन, पहले की फुट टूट लाइन हो गई थी, उसको पूरे गांव में पाइपलाइन नई चालू करवा दी।
सरपंच साहब, जो वृद्धा योजना के अंदर जो पेंशन योजना चलती है, कितने लाभार्थी उसका लाभ ले रहे हैं हमारे?
हमारे गांव में 120 से 25 है लाभार्थी, जिसमें वृद्धावस्था है, कल्याणी है, परित्यागता है, 120 से 25 लोगों को मिलती है।
जी। मोदी जी का सपना है कि make India make in India. Modi ji चाहते हैं कि हर बच्चा शिक्षित हो, पढ़े लिखे, इससे लेकर अपनी पंचायत के द्वारा क्या कोशिशें की जा रही है गरीब वर्ग के लिए।
उसके लिए मेरे गांव में गरीबों, जैसे कि बड़े बड़े लोगों के तो क्या है, बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ लेते हैं, जिसकी फीस कम से कम नर्सरी की 30 से 40 हज़ार रुपये रहती है। उसके लिए हमारे गरीब लोगों के BPL coupon तैयार करवा दी है और उनके बच्चे सहोदय कॉन्वेंट है, मालवा पब्लिक स्कूल है, सरस्वती कॉन्वेंट है, एक पाठक स्कूल मुरखेड़ा है। करीब करीब सहोदय कॉन्वेंट में 120 बच्चे जो कि फ्री सेवा में पढ़ रहे हैं, जिनको सिर्फ बस का किराया लगता है। और मालवा में भी 40 से 50 बच्चे हैं, वो भी फ्री पढ़ाई करते हैं।
जैसा कि अभी आपने बताया कि आपके 2 कार्यकाल पूर्ण हो चुके हैं पंचायत के अंदर, अभी फिर से कुछ प्लानिंग है चुनाव को लेकर आप?
प्लानिंग तो अभी अगर कोई भी पूछे कि पूरा गांव में विकास हो गया पूरा, कोई काम बाकी नहीं है, लेकिन काम कभी पूरा नहीं होता है, क्योंकि विकास कभी खत्म नहीं होता है, करने वाला चाहिए सिर्फ।
क्या लगता है आपको इस बार पंचायत में फेरबदल होगा या पब्लिक आप ही को चुनेगी?
फैसला तो जनता के हाथ में है, काम देख के जनता वोट देती है, किसी के दबाव में देती नहीं है।
किसी के बहकावे में बड़ौली होज पंचायत की जनता जो है किसी भी प्रकार का प्रलोभन देंगे तो बिल्कुल नहीं जाएगी, काम के लिए वोट देंगे।
किन लोगों ने चुनाव के लिए फॉर्म भरा है यहाँ से?
एक कल्याण सिंह दयाल है और एक मेरी पत्नी कौशल्या वासुदेव परमार।
आप शासन प्रशासन से क्या चाहते हैं चुनाव इस वोटिंग को लेकर?
मेरा शासन से एक ही निवेदन है कि जो वोट जिस दिन मतदान हो उस दिन पुलिस की ज़्यादा से ज़्यादा व्यवस्था कर दे, जिससे क्या शांतिपूर्ण मतदान हो सके। लोगों पे दबाव बनाएंगे, वोट डालने नहीं जान देंगे। और उनका खुद का कहना है लोगों का जो उनके साथ में है, बोले हम खुले वोट डलवाएंगे और हमारी मर्जी पड़े उनके वोट डलवाएंगे, बाकी को बोल देंगे घर से ही मत जाओ, वोट नहीं डालोगे आप।
ऐसा तो आप चाहते हैं कि शासन प्रशासन आए और आपका
हाँ, मेरा एक ही निवेदन है प्रशासन से कि पुलिस व्यवस्था अच्छी हो जाए, जिससे सुरक्षा रहे, मतदाताओं को दिक्कत नहीं आए और शांतिपूर्ण ढंग से मतदान हो सके।
सरपंच है आपके यहाँ के, उन्होंने आपके गांव में क्या क्या विकास कार्य किए बताएंगे जरा?
हाँ बताएंगे। वो प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री आवास, प्रधानमंत्री आवास मिली है, नाम आ गया, मतलब अभी बनी नहीं है। गांव में नल वल की सब योजना चल रही है। हमारे घर के सामने भी खड़ंजा अड़ंजा भर दिया उन्होंने।
सड़कों की क्या व्यवस्था है आपके?
सड़कों की बढ़िया व्यवस्था ना, सब खड़ंजा रोड से लगा के गाँव में सब।
पीने का पानी प्रॉपर मिलता है आपको?
हाँ मिल रहा ना अभी।
नाली वाले पानी निकासी के लिए नाली की व्यवस्था हो?
नाली में कुछ समस्या है ना, नाली में गांव के अंदर है समस्या अभी, मतलब काम भी चल रहा है। हाँ,
क्या चाहते हैं इस बार आप, बदलाव हो या फिर तो वही सरपंच?
वो जनता जाने।